आज हम बनाएंगे हलवाई जैसा paneer घर में आसानी से, बिना हम सिरका और बिना ही हम फिटकरी के बनाने वाले हैं और बहुत ही सॉफ्ट सा paneer बनेगा। तो चलिए रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो पतीला ले लिया हमने और इस तरह से थोड़ा सा हमने पानी डाल दिया, इस तरह से फैला दिया इसको। तो अभी मैंने ले लिया दूध, तो गाय का दूध है ये, क्योंकि हमारे घर में गाय का दूध ही आता है। और ये मैंने डाल दिया दूध, ये दो लीटर दूध है। तो दूध अभी और भी डालना है कि एक लीटर दूध मैंने और डाल दिया, तो टोटल तीन लीटर दूध हो गया। तो पतीला ज़्यादा भर गया ऊपर तक। तो तीन लीटर दूध से हमारे लिए बहुत ज़्यादा paneer बन जाएगा, तो अच्छी खासी सब्ज़ी बन जाती है। तो दूध थोड़ा ज़्यादा हो गया था तो थोड़ा मैं निकाल रही हूँ, जब दूध पकना स्टार्ट हो जाएगा ना तब मैं वो दूध डाल दूँगी। तो अभी ना मलाई नहीं हमने बनने देनी, इस तरह चलाते हुए फिर दूध पकना जब स्टार्ट हो जाए ना तो तब हमने वो वाला दूध जो रखा वो मैंने डाल दिया। अब फिर से इसे चलाते रहना है और छोड़ के नहीं जाना, वरना बॉयल आएगा तो दूध सारा गिर जाएगा। तो मैंने तो वैसे भी ज़्यादा भर लिया पतीला। इस तरह से जब फिर से दूध पकना स्टार्ट हो जाए तब हमने लेना है नींबू का रस। तो दो से तीन नींबू का रस आप ले लीजिए, तो पहले ही निकाल के रख लीजिए। तो मैंने ना ढाई नींबू का रस डाल दिया, इसमें थोड़ा सा पानी भी डाला था कटोरी में, बहुत थोड़ा सा। अगर डायरेक्ट भी डाल दो ना आप दूध में तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मैंने थोड़ा पानी भी मिलाया, थोड़ा थोड़ा करके मिलाते जाइए, तीन चार बार करके ये नींबू वाला पानी डाल दीजिए। हम कोई भी सिरका नहीं ले रहे और ना ही हम इसमें ना फिटकरी वगैरह डाल रहे हैं। तो नींबू तो सबके घर में होते हैं, तो उसी से आराम से जो paneer तैयार हो जाएगा। तो कई बार ना दो नींबू का रस डलेगा इतने दूध में, कई बार तीन भी डल जाता है, तो वो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर कम पड़े तो और आप डाल सकते हो नींबू का रस। तो टोटल मेरे ना ढाई नींबू का रस इसमें डला। तो ये देखिए बड़ी आसानी से ये अभी फट गया और ग्रीन सा ये पानी हो गया। तो it means ये अच्छे से हो चुका है, paneer अभी फट चुका है। तो अब इसे छान लेते हैं। इस तरह से मैंने नीचे कढ़ाई रख ली और ये मैंने एक सूती कपड़ा ले लिया, इसको गीला कर लिया, तो छलनी रखती है। तो गीला करने से क्या होगा ना, paneer इसके साथ चिपकेगा नहीं। तो अभी डाल देते हैं paneer. तो मैं पानी नहीं छान रही, तो पानी उधर ही है, उसमें से ये सारा paneer निकाल के इस तरह से डाल रही हूँ, क्योंकि ऊपर सारा इकट्ठा हो चुका है। तो इस तरह से मोटा मोटा सा हो गया था। तो जो बाकी बचा ना तो मैंने उसे छान लिया अलग। तो ये आप पानी ना अगर paneer मटर paneer की सब्ज़ी बनाओ उसमें यूज़ कर सकते हो। तो ये paneer अभी नीचे था, इसे भी डाल देते हैं। तो इस तरह क्या होगा, ज़्यादा पानी नहीं हमें इसमें डालना पड़ेगा, इसलिए मैंने अलग छान लिया। तो अभी गांठ बांध लेते हैं।
तो आप सबको पता ही है कि मार्केट में त्योहारों के दिनों पे कितनी मिलावटी चीज़ें मिलती हैं, तो दूध वाली चीज़ों में तो बहुत ज़्यादा मिलावट की होती है। तो इसलिए paneer को घर में ही बना लेना चाहिए, बहुत ही आसान है बनाना, तो सबको ही ऐसा करना चाहिए। एकदम से प्योर paneer हमें मिल जाता है। तो ये देखिए इस तरह मैंने प्लेट रख ली और एक रख लिया चकला रोटी बेलने वाला, इसके ऊपर रखी गांठ और इसके ऊपर कुंडी रख दी भारी सी। ये देखिए अभी हमने ज़्यादा देर नहीं रखना, ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह मिनट। तो अभी इसे इस तरह से निकाल लेते हैं। तो आप ना पाँच छः मिनट भी रखो तो भी बहुत ही बढ़िया सा ये हो जाता है। तो ये देखिए paneer तैयार हो चुका है, इतना सारा पानी निकल गया। ये देखिए कितना बढ़िया सा paneer तैयार हो गया। लेकिन अभी हमने क्या करना है, इसको ना इस तरह से किसी बॉल में डाल के ना ऊपर से पानी डाल देना है। तो इसे ना आधा घंटा रखिए, एकदम से soft paneer हो जाएगा। तो जैसे मार्केट में मिलता है ना वैसा ही और और ज़्यादा फूल जाएगा, काफ़ी क्वांटिटी बढ़ जाएगी इसकी। ये देखिए कितना भारी सा हो गया। तो ये ना छः सौ ग्राम से भी थोड़ा ज़्यादा ही paneer इतना तैयार हो चुका है। तो अब इसके पीस करते हैं। ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट और बढ़िया सा paneer तैयार हो चुका है। तो मैं ना ये मोटे मोटे चार पीसेस करके इसे छोड़ रही हूँ, क्योंकि मुझे आज सब्जी नहीं बनानी इसकी। जब सब्जी बनानी होगी तो छोटे पीसेस करूँगी। तो ये थी हमारी आज की रेसिपी। अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।